जल ही जीवन है, इसका उद्घोष तो हमें गांव, कस्बों और शहरों की दीवारों पर और अखबारों के सरकारी विज्ञापनों में खूब नजर आता है। नगरपालिका, महानगरपालिका और ग्राम पंचायतों द्वारा पानी की बूंद बूंद बचाने के लिए कई तरह के उपक्रम चलाए जाते हैं, लेकिन जमीनी स्तर पर देखा जाए तो पानी बचाव की मुहिम को लेकर प्रशासन ही गंभीर नजर नहीं आता। आज भी गांव, देहातों और शहरों में बड़े पैमाने पर पेयजल वितरण की पाइपलाइनों के लीकेज से रोजाना हजारों लाखों लीटर पानी व्यर्थ में बर्बाद हो रहा है। दिग्रस शहर के विश्राम गृह के पास भी यही नज़ारा आए दिनों देखने को मिल रहा है। यहाँ से गुजरने वाली बिगाड़पूर्ण पाइपलाइन में एक बार फिर लीकेज की बदौलत बुधवार सुबह से बड़े पैमाने पर पानी बर्बाद हो रहा है। इस संबंध में स्थानीय नगर पालिका का जलापूर्ति विभाग भी सुस्त नजर आ रहा है। शहर में जल संकट हो या लीकेज से बड़े पैमाने पर पानी की बर्बादी हो, पालिका प्रशासन के जलापूर्ति विभाग को कोई फर्क नहीं पड़ता। उनको समस्याओं को नजरअंदाज करने की आदत जो पड़ गई है। हाल ही में भीषण गर्मी में शहरवासी जल संकट से हैरान थे। बार बार समस्याओं से अवगत कराने के बाद भी पालिका के जलापूर्ति विभाग ने उनकी कोई सूद नहीं ली। इतना ही नहीं, जल संकट से उपजी नाराजगी के बाद लोगों का गुस्सा फूट पड़ा था। ऐसे में जब उद्धव गुट शिवसेना की ओर से पालिका पर धड़क मोर्चा निकाला गया, तब खुद मुख्य अधिकारी ज्ञानेश सोनावने और जलापूर्ति विभाग के अभियंता गौरव मांडले उस दिन पालिका से गायब थे। कुल मिलाकर बात यह है कि पालिका प्रशासन ना तो भीषण गर्मी के दिनों में जल संकट निवारण को लेकर गंभीरता दिखाता है और ना ही आम दिनों में पानी की बर्बादी से उसे कोई भी फर्क पड़ता है। और जब से दिग्रस नगर पालिका पर प्रशासक की नियुक्ति हुई है, तब से जन समस्याओं और नागरिक असुविधाओं पर टाल मटोल रवैये, लापरवाही और अनदेखी की मानो जैसे बाढ़ ही आ गई है, जिस वजह से पाइपलाइन लीकेज हो, खराब सड़कें हो, जगह जगह पर लगे कचरे के अंबार हो या स्ट्रीट लाइट की समस्या, इन सारी समस्याओं में सुधार की कोई भी गुंजाइश नजर नहीं आती, क्योंकि सुधार वही होता है जहां संवेदना जागृत होती है। जहां संवेदना मर जाए वहां जिम्मेदारी महज खेल बनकर रह जाती है। INBCN news के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।